हेलो बच्चों आज मेरे पास तीन प्रॉबलम प्रक्टिस है एक विद्यार्थी का इसमें कोशन आया था कि सर इसका इस्ट्रक्चर कैसे बना सकते हैं और इसमें सिग्मा पाई कैसे कल्गर्ड कर सकते हैं मैं इस विडियो की माद्य में से यह तीनो कोशन को बहुत इजी में समझाने का प्रयास करता हूं कि कैसे आप इसका इसका स्ट्रक्चर बना सकते हैं और प्रिएड दो वाले जो होते हैं वैलेंस में आठी लेक्ट्रॉन को होल्ड कर सकते हैं इसी ट्रिक को अपना करके structure के बनाने का प्रयास करते हैं, तो valence में इतना electron होगा, maximum उतना ही bond बना सकता है, तो कैसे structure बनाओगे, तो simplest मेरे पार बच्चे CO2 है, तो जो least element होते हैं, उनको center पर रखोगे, तो कि उसी से electron share करेगा, gain करेगा समझे, simplest one डा है, अब इसमें oxygen है बच्चे, और यह oxygen है, तो अगर मैं इसमें oxygen है, carbon है, oxygen है, यह simplest तरीका है, तो oxygen, अगर मैं तुम्हें साट्रिक बताओं, साट्रिक से अगर follow करोगे, तो oxygen दो ही bond बनाता है, क्योंकि oxygen के वाले में बच्चे 6 electron होता है, तो यह 8 पूरा करने के लिए क्या करेगा, दो अलेक्टोन को share करेगा, दन, तो देखो इसी तरखीब को अपना हो इसमें, तो इस से 2 bond बना सकते हो, इस से भी क्या बना सकते हो, 2 bond बना सकते हो, तो देखो इसमें भी क्या ना, carbon का 8 electron पूरा होगे, होता है जो जा यहां पर आपके पास इसमें भी चार एक्टरन है इसमें उसक्टा बनाता है डोलोंप्या और इसिलिए सिंप्रिस एक्षें हैं कि हैस्पोर डाइब c4 को आप च्रीक करोगे तो कारबन है हई डोजन है और यह और कि आप पना सकता है विससिंप्रीं से अमकुद्रीं के सब्सक्राइब उपक्राइब कर दो अब यह देखोगी कि सब्सक्राइब तो किसी एक को W Bound से दिखा दो यह Aucygen यहां पर 3 Bound बना लिया टॉकवाले को देखो के 3 Bound बना लिया तो यहां पर बच्चे क्या आएगा अगर Aucygen 3 Bound बनाएगा तो कि जोड़की जेनरली इसकी हैसियत है 2 Bound बनाने की जब 3 Bound बनाएगा तो इसके उपर इसमें कितना बचा भी? शार लेक्टॉन बचा होगा. इसमें देखो इसने एक एलेक्टॉन को सेरिंग किया है. इसमें क्या बचा होगा? यानि कि 6 एलेक्टॉन होते हैं, एक इसने सेरिंग किया हुआ है. तो अभी भी इसके पास 5 एलेक्टॉन बचा हुआ है. तो अब लब एक extra electron होता है, इसलिए बटाए इस पर charge क्या आता है, minus का आता है, clear होगे यहां तक, ok, ते structure होगे आपका, O3 का हो गया, अब O3 में अगर structure देखोगे, तो यहां पर क्या आना, कि एक resonance का concept भी आता है, और यह double bond कभी इसके साथ भी हो सकता है, कभी इसके साथ भी हो सकता है, को कि अगर यहां पर double bond आ सकता है, तो similarly यहां भी तो आ सकता है, को कि यह oxygen भी equivalent है, ok, तो बच्चाहिए देखोगे यहां पर कुछ हैसे आएगा, O, यह O हो जाएगा, यह O हो जाएगा, यहां पर plus और यहां पर minus और double bond यहां पर आ जाएगा, इसलिए इसका equivalent resonating structure, यानि कि यह double bond कभी इस वाले oxygen के साथ है, कभी इस वाले के साथ है, इसलिए कभी कभी इसका resonating structure, structure कुछ आपको ऐसे दिखाएगा, यह double bond इस वाले oxygen के भी साथ है, और इस वाले oxygen के भी साथ है सब्सक्र, आप जब बटा सी वाले एग्जाम पल पे, अगर इसमें sigma और pi चेक करोगे, तो carbon dioxide में यहां पर एक sigma है, एक pi है, एक sigma है, एक pi है, दन हो गया, अब दोखोगे, इसमें आपके पास loan pair कितना है, तो loan pair बच्चे अगर देखोगे, तो यहां पर इस oxygen पर दो loan pair है, और इस oxygen पर भी दो loan pair है, तो total loan pair कितना आ गया, चार loan pair आ गया, तो चार loan pair कुछ ऐसे आप दिखा सकते हो, ओके, sigma pi की बात बोलोगे, तो 2 sigma आ गया, 2 pi आ गया, डन, अब ज़रा देखो, CO कैसे बनाओगे, तो C में और oxygen को कैसे sit करोगे, carbon के balance में कितना electron होता है, चार electron होता है, तो पहले आप दो-दो electron से, यानि कि आप यहाँ पर double bond बना सकते हो, इस carbon पर अभी भी दो electron बचा हुआ है, इसको ज़रा संतुस कराओगे, तो आपके पास अभी भी बच्चे, दो खर्च होगे, तो दो लोन पर बचा है, यानि चार एक्टोन के साब से दो लोन पर बचा हुआ है, अब दोखो इसमें अगर आप sharing कराओगे बच्चे, तो sharing ना करा करके oxygen जो होता है, carbon के साथ coordinate bond बनाता है, तो यह वाला आपका जो bond होता है, तीसरा bond जो होता है, coordinate bond होता है, और किसी-किसी books में इसको कहाना triple bond से दिखाता है, किसी-किसी books में क्या दिखाता है, triple bond से दिखाता है, और यहाँ पर इसका lone pair दिखाएगा, और lone pair इसको यहाँ दिखाएगा, तो इसमें simply क्या मतलब है, कि CO जो होता है, एक nuclear file की तरह भी behave करता है, यानि carbon के पास भी olibility ह और oxygen के पास भी all ability है sharing के समझो तो यह आप में simply कहाना जो तीसरा bond होता है यह actual में coordinate bond होता है और किसी-किसी books में इसको कहाना ऐसे दिखाता है यह आपका complete overall structure हो गया काफी अच्छे question थे I hope कि यह वीडियो आप से काफी आप संतुष्ट होंगे फिर भी अगर आपको doubts है तो मेरे को आप personal whatsapp में message कर सकते है ओके